तो यही बात अल्ला ने बताई है कि यह चांद का घटना और बढ़ना is nothing other than यह कि यह तुमारा एक natural calendar है यह तुमारी कुद्रती जंतरी है इसलामी calendar कमरी calendar है हम यह जानते है इसलामी calendar वैसे तो दोनों calendar शमसी calendar, दो किसम के calendar जाते हैं शमसी calendar, जिसे हम solar calendar कहते हैं और चांद का calendar, कमरी calendar जिसे हम lunar calendar कहते हैं महीने दोनों के अंदर क्या है? बाराही है दोनों के अंदर महीने बाराही शमसी calendar को Christian calendar कहा जाते है क्योंकि यहूद और नसारा उसको मानते थे और चांद के calendar कमरी lunar calendar को मुस्लिम कैलेंडर कहा जाता है इसमें कोई शक नहीं कि कमरी कैलेंडर या लिउना कैलेंडर मुस्लिम कैलेंडर है और हमें इसे अपनाना चाहिए लेकिन क्या क्या कुरान में कहीं या हदीस में कहीं हमें शमसी कैलेंडर मना किया गया इस्तमाल करने से या अगर हम solar calendar या Christian calendar अपना लेंगे तो वो गुना हो जाएगा या कोई non-muslims का रवाया हो जाएगा हाँ हमें यहूद और निसारा को कौपी करने से मना किया गया है, there is no doubt बट याद रखिए का यह solar calendar कोई उनका अजारादारी नहीं है यह कमरी calendar भी अल्ला का बनायावा calendar है और वो solar calendar भी अल्ला का वज़ा करता calendar है यह किसी एक फिर्के, किसी एक group या किसी एक नभी के पैरोकारों की अजारादारी नहीं है यह तो आश्मान पे सूरज चमकता है और वो calendar बन जाता है आता जाता है चांद बढ़ता घड़ता है तो दूसरा कैलेंडर बन जाता है ये किसी एक कौम ये किसी एक पैरोकारों की अजारदारी नहीं बन जाती है वो तो हमने नाम रखे हैं कि वो क्रिस्टिन कैलेंडर और ये मुस्लिम कैलेंडर है otherwise वो लिउनर कैलेंडर है और यह सोलर कैलेंडर है हम कमरी कैलेंडर भी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन शमसी कैलेंडर इस्तमाल करने की बाद मुसल्मान, काफिर या नौन मुसलिम नहीं हो जाते हैं ऐसा कोई तसवर मौजूद नहीं है आप जरा से रैशनालिटी के साथ तो सोच के देखे सूरज भी अल्ला का है, चांद भी अल्ला का है दोनों को भड़ाता घटाता भी अल्ला है, दोनों अल्ला के इजन से हुकम से आते जाते हैं और फिर अगर जरा सा रैशनली सोचे तो आप देखे हमारी इबादात ही में से कुछ भादे जांद के हवाले से डिटर्मिन होती है और कुछ सूरज के हवाले से ऐसे नहीं है, बसे देखे हमारे रमजान, हमारे हज इसका तायून जांद की तारीखों से, ऐसे ही होता है रोजे कब शुरू होंगे इद कब होगी इसका तायून हम कैसे करते है हम चांद की तारीखों से करते है हज कब करना है आठ जिल हज कब है दस जिल हज कब है मिना से रिवानगी कब है मज़र्फा से वापसी कब है ये सब तायून कैसे चलता है यह चांद की तारीखों से चलता है इदुज़ुहा कब आएगी इदुल-फितर कब आएगी सब हमारा कैसे चलता है हमारी चांद की करण नमाज कैसे चलती है नमाज के पांच वक्त का तायुन इन्शाला हम किताब उस सलाथ में पढ़ेंगे वो तायून कैसे होता है सुरज के गरूब होने सुरज के तलू होने सुरफ के निस्वने हार पर ढ़ल जाने नमाज जो हमारी पहली अबादत है उसका तायून सुरज से है सहरी और इफ्तार के आوقाद का तायून किसके साथ है अभी आपने पढ़ा सूरज के साथ है इसी तरह हज में वकूफ अरफात कब तक करना है अरफात में कब पहुँचना है मिना से कब निकलना है अरफात में कब पहुँचना है अरफात से कब निकलना है अरफात में कब तक ठहरना है मजलफा में कब पहुँचना है कब ठहरना है, कब मजलफा से मिना चले जाना है और कब मिना से रवाना हो जाना है कब रमी करनी है यह सब कैसे पता चलता है सुरज के तायून से, ऐसा ही है न हमारी कुछ अबादात सुरज के साथ टाइम इड़िस्टमेंट और कुछ की चांद के साथ बड़ी क्लियरली मैं फिर दोहरा रही हूँ हम अपने मामूलात जिन्दगी में कमरी कैलेंडर भी इस्तमाल कर सकते हैं और शमसी कैलेंडर जस्ट बिकॉज इस लेबल अस क्रिस्टिन कैलेंडर उसको इस्तमाल करना हमारे लिए गैर शरई या नौन इस्लामिक रुज़ान नहीं होगा हम हमें ग्लोबली, इंटरनेशनली सारी दुनिया के साथ इन अटाक्ट करना है उनके बैंक्स, उनके अलेना, उनका देना, उनके कारोबार, उनकी डेट्स अगर हम इस इंटरनेशनल डेलिंग में कहें नहीं हम अपनी तारीक से करेंगे, तो अपनी तारीक से करो, मुझे बताएंगे, बिसनस टीलिंग्स हो सकेंगी इंपोर्ट्स, इक्सपोर्ट्स चल सकेंगी, फ्लाइट्स चल सकेंगे, नहीं चल सकेंगे तो अगर हम इस सारे मामलात में उनके साथ ये मामला चलाएं तो इसमें कोई कबाहत, कोई गएर इसलामी तरीका या रवया नहीं होगा इसलाम के अंदर तंग नजरी नहीं है इसलाम वसी नजर दीन है और याद रखे का जहां वस्ते नजर जायज है वहां वस्ते नजर अपना लेना मुसल्मानों और इस्लाम की असानी का जरीया बनता है हाँ, अलबता कुछ काम खासल खास सिर्फ कम्री केलेंडर ही के साथ होंगे खासल रमजान, हज, जकात की अदाइगी का इहत्माम और बंदोबस्त इसी तरहा इद्द, तलाक के बाद इद्द, या बेबह की इद्द ये सब कैल 깔्कुलेशन्स क्रिस्विण 手लर कालेंडर के हसाप से नहीं होंगे ये सब कम्री केलेंडर के हिसाप से होंगे झाल झाल